आगे बढ़ने से पहले आप लोगों के लिए एक ज़रूरी सूचना, अगर आप लोग भी CTET 2021 की तैयारी कर रहे हैं तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। आप लोग देख पा रहे होंगे यह CTET की बेस्ट बुक है जो चक्षु पब्लिकेशन के द्वारा प्रकाशित की जाती है। इसमें आपको 10 प्रैक्टिस सेट मिलेंगे और साथ के साथ 5 पुराने पेपर मिलेंगे जिनकी सहायता से आप अपनी तैयारी को बहुत अच्छा कर सकते हैं। देखिए, आप लोगों को पता है कि अगर आप पुराने पेपर करते हैं तो पुराने पेपर के माध्यम से आपको ये पता चलता है कि पेपर का जो नेचर है वो किस प्रकार का आता है। यहाँ आप इसका पैटर्न देख सकते हैं कि child development, language one, language two, mathematics, environment, कुल मिला के आपके 150 प्रश्न आएंगे और आपको 150 अंक का ये पेपर मिलेगा। इस बार का पेपर आपका CTET का ऑनलाइन होने वाला है, तो आपको इस प्रकार तैयारी करनी है कि आप अपना टाइम मैनेजमेंट करते हुए अपना पूरा पेपर हल कर पाएँ। यहाँ आपको पुराने पेपर के साथ साथ नए क्वेश्चंस भी मिलेंगे, नए प्रकार के जो आपके ऑनलाइन परीक्षा में बहुत ही लाभदायक होने वाले हैं। तो आप ये इसकी किताब, ये प्रैक्टिस सेट जो है, तो आप ये प्रैक्टिस सेट ऑनलाइन ऑफलाइन किसी भी माध्यम से खरीद सकते हैं। ऑनलाइन खरीदने के लिए नीचे लिंक मैंने दिया है, आप नीचे लिंक से खरीद सकते हैं। बाकी अगर आप इनकी इंडिविजुअल भी किताबें खरीदना चाहते हैं तो वो किताबें भी खरीद सकते हैं। किताबें आपको दिखा रहा हूँ, चाहे आपको Bal Vikas की खरीदनी हो, चाहे आपको English की खरीदनी हो, चाहे आपको Sanskrit खरीदनी हो, कोई भी किताब हो आप सारी किताबें भी खरीद सकते हैं। यहाँ English, गणित, hindi, पर्यावरण सब कुछ। और अगर आप यूपी टेट की तैयारी कर रहे हैं तो यूपी टेट, इसके बाद सुपर टेट की भी तैयारी करना चाहें तो इनका बुक्स का कलेक्शन बहुत अच्छा है, आप इनको चेक कर सकते हैं। हेलो नमस्कार साथियों, मैं मनीष यादव एक बार फिर आपके सामने एक नई क्लास लेकर। जैसा कि आप सभी को पता है कि डीएलएड प्रथम सेमेस्टर 2021 के लिए जो साथी इस चैनल पर पढ़ रहे हैं उन सभी के लिए नियमित कक्षाएं इस चैनल पर चलाई जा रही हैं। और जो भी हमारे भाई बहन अगर अभी तक किताब नहीं लिए हैं और किताबों के PDF अगर आप लोग डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारा application M A N I S H S A H A R application को डाउनलोड कर लें। वहाँ से आप सारी बुक्स डाउनलोड कर सकते हैं जो डीएलएड प्रथम सेमेस्टर की हैं। तो आज हम लोग क्या पढ़ेंगे, लेखन शिक्षण की विधियाँ और लिखना। मतलब कि जो हम लोग लिखते हैं ना, बच्चों को सिखाते हैं, तो वो कैसे सिखाना चाहिए। जैसे मान लीजिए कोई छोटा बच्चा है तो उसको कैसे पेन पकड़ना है, तो सारी चीज़ों पर चर्चा आज हम लोग विस्तार से करने वाले हैं। जो विद्यार्थी अगर इन क्लासेस की PDF प्राप्त करना चाहते हैं तो हमारे Telegram ग्रुप को ज़रूर फॉलो करें, वहाँ से आप इनकी PDF भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। आप लोग तैयार हैं? जो लोग तैयार हैं एक बार ज़रा यस यस लिख दीजिए फटाफट से। जो लोग तैयार हैं फटाफट से लिख दो। गुड इवनिंग, गुड इवनिंग सभी को, good evening, good evening, good evening everyone. देखो, लेखन शिक्षण की विधियां क्या हैं कि लेखन शिक्षण की प्रमुख विधियां। आपका जो प्रश्न बनेगा वो कैसे बनेगा, 2015 में पूछा है, 15 में पुनः से पूछा है कि लिखने की शिक्षा के उद्देश्य और लेखन शिक्षण की विधियां। देखो, हम आपको प्रश्नों के माध्यम से इसलिए बता रहे हैं ताकि आपको एक आइडिया लग जाए कि प्रश्न आपको कितने शब्दों में लिखना है।
देखो क्या है कि पढ़ना सिखाने के साथ साथ लिखना सिखाने के कई लाभ हैं। मतलब कि हम बच्चों को अगर पढ़ना सिखा रहे हैं कि छोटा अनार का बड़ा आम का, इसके साथ साथ उनको लिखना सिखाने के कई लाभ हैं। प्रथम लाभ तो ये है कि देखना, सुनना और करना, ये तीनों क्रियाएं लिखने के साथ साथ चलती हैं, अतः लिखना और पढ़ना एक दूसरे के सहायक हो जाते हैं। और दूसरा लाभ ये है कि लिखने की शारीरिक क्रियाएं पढ़ने की रोचकता बना देती हैं। मतलब जैसे हम लोग पढ़ते तो हैं ही हैं, लेकिन अगर उस चीज़ को अगर हम लोग लिख के एनालिसिस करें, लिख के याद करें, लिख के पढ़ें, तो वो क्या है, वो चीज़ें हमारे दिमाग में ज़्यादा समय तक रहती हैं। आप लोगों ने अंदाज़ा किया होगा, आप लोग भी देखते हैं, बहुत सारे टीचर्स भी ये सजेस्ट करते हैं कि अगर आपको जो चीज़ याद नहीं हो रही है तो आप उसको लिख के याद करिए, है ना। तो आप लोग क्या करते हैं, लिख लिख के कि गुरुजी मैथ नहीं आती है तो क्या करें, देख देख के सवाल लगाते हैं, आपको याद हो जाते हैं या आप प्रैक्टिस में आ जाते हैं, ये कैसे होगा, है ना। अब देखो ज़रा लिखने की शिक्षा में क्या है कि बालक प्रारंभिक अवस्था में अपना प्रकाशन मौखिक भाषा में ही करता है। मतलब वो जो जो लिखने हैं वो अपने मौखिक भाषा में करता है। आगे चलकर वह लिखकर भावों को व्यक्त करता है। पहले तो बच्चा छोटा बच्चा होता है, अपनी बात अपने मुंह से कहता है कि मम्मा मुझे पप्पा चाहिए, मतलब पानी चाहिए, है ना, मुझे ये चाहिए वो चाहिए, तो क्या है मौखिक रूप से अपने मुख से बोलता है। आगे चलकर क्या है वो लिख देता है, है ना। बालक को पहले पढ़ना सिखाना जाए, पहले पढ़ना सिखाया जाए और बाद में बोलना, या पहले ही लिखना सिखा दिया जाए, इस संबंध में कई विद्वानों में मतभेद है। मतलब कुछ लोग कहते हैं कि बालक को पहले हम लोग पढ़ना सिखाएं, इसके बाद लिखना सिखाएं। कई लोग बोलते हैं कि पहले हम लोगों को लिखना सिखा दें, बाद में पढ़ना सिखाएं, है ना। तो क्या है, लेकिन कुछ विद्वान पढ़ने और लिखने की शिक्षा साथ साथ चलाने में समर्थक हैं। अच्छा, आप लोग बताइए कि आप लोग क्या चाहते हैं कि पढ़ना और लिखना क्रम से सिखाया जाना चाहिए या एक चीज़ आगे या पहले सिखाई जानी चाहिए। अब देखो ज़रा लिखने की शिक्षा के उद्देश्य, मतलब जो शिक्षा लिखने वाली है उसके पीछे ऑब्जेक्ट क्या है। महत्वपूर्ण जो निम्न उद्देश्य हैं वो इस प्रकार हैं। पहला पॉइंट क्या रहा है कि लिखने की शिक्षा के प्रमुख उद्देश्य बालक को इस बात की योग्यता प्रदान करना है कि वह अपनी भावनाओं और अनुभूतियों को लिखकर अपने शब्दों में व्यक्त कर सके। अगर हम बच्चों को लिखना सिखा रहे हैं तो इसका उद्देश्य ये है कि उसके मन में जो बातें चल रही हैं वो कम से कम कॉपी पे और पेपर पे कम से कम लिख के प्रदर्शित तो कर पाए, है ना। एक उद्देश्य तो इसका ये है। अगला देखो जरा, दूसरा पॉइंट क्या है कि बालकों को लिखने की शिक्षा देने का एक उद्देश्य यह भी है कि वे, वे लिखते समय यथास्थान, सामासिक तथा विराम आदि चिन्हों का प्रयोग करके लिख, जैसे मतलब कि हम बच्चों को लिखना सिखा रहे हैं तो जहाँ पूर्ण विराम लगना है, अर्ध विराम लगना है, प्रश्नवाचक चिन्ह लगना है, तो इनका भी हम बच्चों को अभ्यास करा दें। अगला क्या है कि बालकों ने पढ़कर, सुनकर या फिर मौखिक भाषा के माध्यम से जिन शब्दों का अर्जन कर लिया है, मतलब कि हम लोगों ने मौखिक भाषा के माध्यम से जो शब्द उसके शब्द को उसमें आ गए हैं, उनके प्रयोग करने का अवसर प्राप्त होता है। छात्र इन शब्दों का प्रयोग लिखकर, मतलब बच्चे ने जो चीज़ें मौखिक भाषा में सीखी हैं, समाज से सीखी हैं, घर से सीखी, तो वो लिखना भी उन चीज़ों को सीख ले। अगला पॉइंट है कि बालकों ने जिस ज्ञान को प्राप्त कर लिया है, मतलब मौखिक रूप से, उन्हें लिखित भाषा का ज्ञान कराकर उस ज्ञान को सुव्यवस्थित तारतम्य रूप से प्रस्तुत करने की शिक्षा प्रदान करना। तारतम्य का मतलब होता है एक लयबद्ध तरीके से बच्चों को सुंदर और स्पष्ट आकर्षक ढंग से लिखने की शिक्षा देना। ये क्या थे आपके, ये लिखने की शिक्षा के उद्देश्य, मतलब कि जो आपको एजुकेशन दी जा रही है लिखने के फॉर्मेट में, तो उसके पीछे के ऑब्जेक्ट क्या हो सकते हैं। इतनी बात सबको समझ में आई? बोलो। अगला है कि स्थायी साहित्य सृजन की शिक्षा प्रदान करना। बोलिए, बात सबके समझ में आ गई? अगर समझ में आ गई है तो यस लिखो। बहुत अल्टीमेट टॉपिक है और एक प्रश्न आपका यहाँ से जरूर बनता है यूपी डीएलएड में। अब देखो जरा, लिखने की शिक्षण विधियां क्या हैं। बच्चों को लिखने की शिक्षा प्रदान करने के लिए कुछ विद्वानों ने कुछ शिक्षण विधियों का उल्लेख किया है। वे शिक्षण विधियां, अब आप लोग कहेंगे गुरुजी क्या शिक्षण जो आपका ये लिखने वाला सीन है इसकी भी कोई विधि होती है, कैसे लिखी जा? अरे भाई क्यों नहीं होती है। एक बात बताओ, आप यहाँ से लिखना शुरू करते हैं, राम घर जाता है, लेकिन आप लोगों ने देखा होगा उर्दू यहाँ से लिखी जाती है, हैं, अलिफ बे ते बे से, हैं, तो ये विधि तो है ही है। अब देखो जरा लिखते कैसे कैसे हैं, क्या विधियां हैं। रेखाओं द्वारा लिखने की शिक्षा देना, मॉन्टेसरी विधि की से लिखने की शिक्षा देना, अनुकरण विधि से लिखने की शिक्षा देना, पेस्टोलॉजी विधि से लिखने की शिक्षा देना और मनोवैज्ञानिक विधि है। अब देखो जरा पहला क्या है, रेखा विधि। रेखा विधि समझते बहुत अल्टीमेट टॉपिक है, आपको मजा आएगा। मजा आ रहा है तो एक बार जरा सेशन को शेयर कर दो अपने सभी साथियों तक। आप लोगों को इस चैनल की कक्षाएं कैसी लगती हैं कमेंट बॉक्स में अपनी प्रतिक्रिया ज़रूर दिया करो, उससे हम लोगों को मोटिवेशन मिलता है, हम लोगों को ऊर्जा मिलती है कि नहीं और अच्छे तरीके से करना है और बेटर करना है। रेखा विधि, प्रायः देखा जाता है कि बच्चे कुछ रेखाएं खींचने लगते हैं, उन्हें इस प्रकार की तिरछी पड़ी सीधी और बड़ी रेखाओं में एक विशेष आनंद की प्राप्ति होती है। अतएव बच्चों से इस प्रकार की रेखाएं आरंभ में खिंचवानी चाहिए। जब रेखा खींचने में उनके हाथ सधने लगे तो अक्षरों के आकार बनवाने चाहिए। इन्हें ही रेखाओं द्वारा अक्षर सिखाने की विधि कहते हैं। हम बच्चों से क्या कहते हैं, पहले एक डंडा खींचो बोलते हैं ना, फिर एक ऐसे गोला बनाओ, फिर एक ऐसा चूल्हा बना दो, फिर एक ऐसा बना दो। एक बोल देते हैं ऐसे डंडा खींच दो, दूसरे में बड़ा डंडा खींच दो, ऐसे बोलते हैं ना। तो ये क्या है, ये रेखा विधि है। पहले बच्चों को हम रेखाओं के माध्यम से सिखाते हैं। दूसरा क्या है, मॉन्टेसरी विधि। मॉन्टेसरी पद्धति में बच्चों को लिखने की शिक्षा के लिए तीन विधियों का प्रयोग किया जाता है। नंबर एक, सबसे पहले बच्चों को लेखनी पकड़ने का अभ्यास कराया जाना चाहिए। यह अभ्यास कागजकार और पट्टी पर रेखागणित की विभिन्न आकृतियां खींचकर उनकी लेखनी के स्याही भरवाकर किया जाता है। मतलब ये पहले की विधि है कि पहले जो प्रयास कराया जाता था, बच्चों को सिखाया जाता था, वो जैसे आप लोगों ने देखा होगा, आपके पिताजी तो नहीं कह सकते, लेकिन आपके बाबा, बाबा ज़रूर, बाबा बताते होंगे कि पहले दबात होती थी, उसमें उसमें वो स्याही डाल के लिए। और हमने भी छोटा, मुझे मुझे याद है पहले स्याही वाले पेन आया करते थे, जब हम शायद फर्स्ट या सेकंड में रहे होंगे तब हमें थोड़ा थोड़ा स्मरण है, इसके बाद से तो फिर देखना ही बंद हो गए। दूसरा क्या है, बालकों को अक्षर का स्वरूप बतलाने के लिए रेगमाल कागज़ का प्रयोग किया जाता है। रेगमाल पर अक्षरों का स्वरूप बना रहता है, बच्चे अक्षरों से बने हुए आकार पर उंगली रखते हैं, ऐसे मोटे मोटे जिस पे आकार बने रहते हैं। धीरे धीरे उक्त जो आपका रेगमाल होता है, कागज़ की उंगली फेरते फेरते बालक उसकी ध्वनि का उच्चारण भी करने लगता है। इस क्रिया के द्वारा वे अक्षरों की ध्वनि ध्वनि जो है वो साम्य में आपसी संबंध स्थापित कर लेते हैं और वे अपना स्वतः लिखना प्रारंभ कर देते हैं। बच्चे पहले हम बच्चों को दिखा देते हैं ना। अनुकरण विधि क्या है? अनुकरण विधि के द्वारा बच्चों को अक्षरों का ज्ञान कराने के लिए अध्यापक श्यामपट्ट अथवा बच्चों की पट्टी पर बड़े आकार का सोडौल के लिए सोडौल अक्षर लिख देता है। बालक अध्यापक द्वारा लिखे अक्षर को भांति अपनी कॉपी में लिख लेते हैं। धीरे धीरे अनुकरण के द्वारा वे अक्षर लिखना सीख जाते हैं। जैसे मान लीजिए ब्लैक बोर्ड पे हमने बना दिया छोटा आ अनार का, अब बच्चे इसको देख के कॉपी कर रहे हैं। जैसे कॉपी हम काम दे देते ना, आ आ आ पूरा घर से लिख के लाना सब नीचे है ना, तो ये अनुकरण विधि होता है। पेस्टोलॉजी क्या है? इस विधि में बालक को सरल से जटिल की ओर ले जाया जाता है। उनको सबसे पहले अक्षरों का ही ज्ञान कराया जाता है। अक्षरों की आकृतियां विभिन्न टुकड़ों में विभाजित कर ली जाती हैं। इसके बाद टुकड़े के योग से पूरे अक्षर की रचना कराई जाती है, है ना। उनको पहले से ही वर्ण सिखाए जाते हैं जो कि अधिक सरल होते हैं, तत्पश्चात कठिन वर्णों की शिक्षा दी जाती है। पेस्टोलॉजी विधि में क्या है, हम बच्चों को छोटे छोटे टुकड़ों में शिक्षा देते हैं। पहले छोटे छोटे अक्षर, छोटे छोटे, इसके बाद बड़े जो कठिन वर्ण हैं उनकी शिक्षा देते हैं। अब देखो जरा भैया, मनोवैज्ञानिक विधि क्या कहती है। मनोवैज्ञानिक विधि कहती है कि मनोवैज्ञानिक विधि में बच्चों को पहले पूर्ण का ज्ञान कराया जाता है, इसके बाद अंश का ज्ञान कराते हैं। एग्जाम्पल आप ले लो, हम आपको इस विधि को यहीं समाप्त कर देते हैं। जैसे मान लीजिए हमने बच्चों को बताया कि ये बच्चों आपका पेड़ है, ठीक, बच्चों को बता दिया कि भाई पेड़ है, बच्चे ने समझ लिया गुरुजी पेड़ है। इसके बाद जब बच्चा <clears throat> थोड़ा सा बड़ा हुआ तो हमने इसकी शाखाओं के बारे में बताया, बच्चों को पत्तों के बारे में बताया, बच्चों को जड़ों के विषय में बताया, तने के विषय में बताया। तो क्या है, पहले बच्चे को हम पूरा ज्ञान करा देते हैं, इसके बाद उसके अंश का ज्ञान कराते हैं। मतलब कि सर्वप्रथम पूरे वाक्य की शिक्षा दी जाती है, इसके बाद अंत में अक्षरों की शिक्षा दी जाती है। एक विद्वान ने इस संबंध में कहा है कि बालक जब पाठशाला में भर्ती होने आता है तो वह छोटे छोटे वाक्यों में वो बोलना जानता है। वर्णमाला के विभिन्न अक्षर उसके ज्ञान के लिए निरर्थक और सारहीन होते हैं।
उनका अपने आप में कोई अर्थ नहीं होता है, आपस में मिलकर शब्दों अथवा वाक्यों का रूप ले लेते हैं और तभी सार्थक शब्द बनाते हैं। जैसे मान लीजिए कोई छोटा बच्चा है, आप कहेंगे गुरु जी वाक्य बोल लेता है, अक्षर कैसे नहीं पहचानता है। छोटा बच्चा है, अनुकरण के माध्यम से घर में सीख गया कि हम नहीं पढ़ाई करेंगे, रोएंगे, गाएंगे, लेकिन वो जो बोल रहा है उसका उसको मीनिंग तो पता ही नहीं है। अब क्लास में आया, जैसे मान लीजिए हम लोग छोटे थे, छोटे में बोल तो लेते थे कि मम्मा हम ये नहीं खाएंगे, वो नहीं पिएंगे, भाई हम क्या जानते थे कि छोटा अनार का कौन सा है। जब बच्चा पढ़ने लगा तो हम लोग भी जान गए भाई छोटा अनार इस ये है, है? हम ये नहीं खाएंगे तो तब नहीं जानते कि भाई खाएंगे का क्या मीनिंग होगा, तो अब ये जानने लगे का के बाद खा आता है। तो ये आपकी मनोवैज्ञानिक विधि है। बोलिए बात समझ में आई? बोलो। अब अगला देखो जरा, अगले में क्या है भाई? अगले में है आपका कि लिखना सिखाने में ध्यान देने योग्य दो बिंदुओं का आपको उल्लेख करना है। कौन कौन से दो बिंदु हैं? देखो भाई, लिखना सिखाने में पहले तो बैठने का ढंग है कि लिखना सिखाने से पूर्व सीधे बैठने का अभ्यास कराना आवश्यक है। बच्चे को हमें सीधे बैठाना है। झुककर बैठने से रीढ़ की हड्डी टेढ़ी हो जाती है। इसके अतिरिक्त आंखों पर अधिक बल पड़ता है। यदि चौकी, पीड़ा, टेबल आदि न हो तो भूमि पर बायां घुटना मोड़कर वज्रासन में बैठकर दाएं जंघे पर स्टील या फिर कॉपी रखकर लिखना चाहिए। कॉपी पर, कॉपी किसी आधार पर रखनी चाहिए और आधार भी सीधा होना चाहिए। कॉपी को टेढ़ा करके लिखना गलत आदत है। मतलब देख लो, आप लिखना सीख गए लेकिन आपने ये बातें नहीं सीखी हैं। दूरी कितनी होनी चाहिए? सीधे बैठकर पटिया, स्लेट, कॉपी में लिखने से 35 सेंटीमीटर यानी कि 14 इंच की दूरी पर लिखना चाहिए। ये बिल्कुल एक सुटेबल है। प्रश्न आपसे पूछा, पूछेगा कि भाई कितनी दूरी होनी चाहिए, है ना। कलम पकड़ने के तरीके क्या हैं ये भी देख लो, आप तक, आज तक आपको किसी ने नहीं सिखाया होगा। कलम को सही तरीके से पकड़ा जाए, कलम तर्जनी मध्या, मध्यमा और अंगूठे के बीच हो। हम लोग अब यहाँ से आपको दिखा तो नहीं सकते हैं, उंगली बनाए क्या ऐसे, तो हम लोग किससे किससे पकड़ते हैं? इससे पकड़ते हैं, इससे पकड़ते हैं, ऐसे तो लिखते हैं ना। ठीक, वर्णों के आकार के अनुसार घुमाया फिराया जा सके। हाथ को कनिष्ठिका के सहारे पुस्तक पर घुमाया जाना चाहिए। हाथ की कोहनी शरीर की ओर ही रहनी चाहिए और इसे दूर करके तिरछे ढंग से लिखना उचित नहीं है। लिखते समय कलाई घुमाने की आवश्यकता, कई लोग कलाई ही घुमा देते हैं तो राइटिंग बिगड़ जाती है। कलाई लेखन के साथ आगे चलाई जानी चाहिए। हथेली को तभी पीछे हटाना चाहिए जब नई पंक्ति आरंभ करनी हो। कई लोग ऐसे लिखते लिखते क्या करते हैं, ऊपर नीचे ऊपर नीचे करते हैं, है ना।
एक प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट पूछा जाता है कि शिरोरेखा से आप क्या समझते हैं। देखो भाई, वर्णों के ऊपर लगाई जाने वाली रेखा को शिरोरेखा कहते हैं। वर्णों पर शिरोरेखा का प्रयोग अवश्य करना चाहिए। शिरोरेखा की लंबाई पूरे वर्ण के दोनों ओर की चौड़ाई को एक बटे तीन निकली होनी चाहिए। वर्ण बाएं से दाहिनी ओर लिखें और लिखे जाते हैं और शिरोरेखा लगाने के बाद मात्रा लगानी चाहिए। देखो जरा, अब जैसे मान लीजिए हमने लिखा राम, शिरोरेखा क्या है, ठीक है, राम लिखा, तो इस पर शिरोरेखा का मतलब क्या है, जो हम ये लोग लाइन खींचते हैं इसके सिर पर रेखा, यही आपकी शिरोरेखा होती है। जैसे हमको लिखना है राधे, तो ये जो हमारी शिरोरेखा है ना, ये लाइन खींचना, अभी तक क्या है, ये बिना शिरोरेखा का है, तो ये शिरोरेखा क्या है, कोई हमने शब्द लिखा उसके ऊपर जो हम लाइन खींचते हैं ना, वो आपकी शिरोरेखा है। अब लाइन ऐसा भी नहीं, यहाँ देखो यहाँ लिखा है, जैसे हमने राम लिखा है तो हमने यहाँ से ले आए रा से और यहाँ ऐसे छोड़ दिया, थोड़ा और बढ़ा दिया, ऐसे नहीं, राम लिखा है तो हमको यहाँ से लेके इतना तो कम से कम करना ही पड़ेगा। अक्षर की सुडौलता देखो, देवनागरी लिपि में प्रत्येक अक्षर को बनाने का एक विशेष तरीका है। जब अक्षर सही तरीके से बनाए जाते हैं तो वो देखने में सुंदर, सुडौल और अच्छे लगते हैं। जैसे कौन से का वर्ण को बनाते समय यह ध्यान रखना होगा कि का के बीच की जो पाई, जो पाई की बाईं ओर भाग पाई के बीचों बीच जो सुंडिका दाहिनी ओर मध्यिका भाग से निकलकर मध्य पाई के बराबर लटकाई जाएगी। अब यहाँ देखो क्या है, सबसे इंपॉर्टेंट क्या है मैं आपको बताता हूँ, शायद आपकी ना समझ में आए। इसकी जो मोटाई बता रहा है ना, जैसे ये और ये, ये यहाँ लटकाए जाने की बात कर रहा है। जैसे कुछ लोग क्या कर रहे हैं, इसको ऐसे कर दे और इसको ऐसे कर दे, तो ये का लिखना गलत है। ये क्या है, ये उसकी जो सुडौलता है, बनावट है, वो होना चाहिए, बराबर लटकाई जाएगी, बाएं और दाएं दोनों तरफ मोटाई बराबर होनी चाहिए। जैसे हमने का का ये सीन किया है और ये ऐसे ऐसे, ऐसा नहीं ये बहुत मोटा है ये बहुत छोटा है, ये भी नहीं। अब ये बराबर लटकाया जाएगा तो सुंदर लगेगा, ठीक। इसी प्रकार खा बनाते समय ध्यान रखना होगा, खा में रा का निचला सिरा वा के निचले भाग को जोड़कर लिखा जाता है। जैसे कई लोग ऐसे ना लिखकर ऐसे लिख देते हैं खा, तो ये रव पढ़ा जाता है, है ना, ये असद है, अशुद्ध है। देखो यहाँ लिखा भी है, है ना। अब गा में क्या है, गा में छोटी और दूसरी उससे बड़ी पाई छोटी लाइन में एक गोल घुंडी बनेगी, जैसे गा ऐसे, है ना, ऐसे नहीं बनाना है, ऐसे गोल घुंडी बनानी है, है ना। आप लोग लिखना तो इतना जानते ही होंगे। घा वर्ण को बनाने के लिए घा के दोनों मोड़ों पर पहला मोड़, अब जैसे मान लीजिए घा हमको कैसे लिखना होता, ऐसे लिखना होता ना, कई लोग ऐसे भी लिख देते, इसको धा बोलते हैं, ये भी गलत है। तो यही सब चीज़ें हैं, इनको किस प्रकार बनाना है। देखो छा को कैसे बनाना है, ठा की आकृति कैसे बनेगी, ये वृत्ताकार होकर नीचे पंक्ति को स्पर्श करती होनी चाहिए, है ना।
ये देख लो, ये सब चीज़ें ऐसी हैं जो आपने अभी तक अगर नहीं पढ़ी हैं तो इनको आपको शुद्ध रूप से लिखना है भाई। बोलिए, बात सबके समझ में आ रही है? यही छोटी छोटी चीज़ें हैं बच्चों को आप देखो, अब आप यहाँ तक आ गए, ठीक, आपको स्पष्ट नहीं आ रहा है, अब आप बेसिक में पढ़ाएंगे जाके टीचर बनेंगे तो आपके दिमाग में ये चीज़ें होनी चाहिए, हमें बच्चों को किस प्रकार लिखना सिखाना है। भाई हो सकता है कि हम लोगों ने या हम लोगों के जो टीचर रहे हों उतना प्रशिक्षित ना रहे हों, उनकी बेसिक जानकारी नहीं दी गई है ना, तो हम लोग नहीं सीख पाए। और हम आपको तो यही बताएं कि ये सब चीज़ें हमने जब बीटीसी में स्वयं पढ़ी तब हमें इन सब चीज़ों का आभास हुआ, वरना हमने इससे पहले तो मुझे लगता है जीवन में अपने स्मरण में तो कभी पढ़ी नहीं। अब हम बच्चे रहे हों उस समय अगर बताई गई हो इस प्रकार तो फिर हम नहीं कह सकते। बाकी आप लोगों ने पढ़ा हो तो अपना अनुभव बताइए। उचित दूरी क्या है? वर्णों, मात्राओं और शब्दों, पंक्तियों आदि की उचित दूरी लेख में सौंदर्य लाती है। मतलब कि जैसे हमने लिखा राम, अब यही लिख दिया घर जाता, ऐसा नहीं, राम लिखा यहाँ घर लिखा, मतलब इनके बीच भी एक उचित दूरी होनी चाहिए। देखो पाई की दूरी होनी चाहिए। अब वर्ण और मात्रा के बीच भी एक पाई की दूरी होनी चाहिए, मतलब ये जो डंडा लगाना इतनी तो दूरी कम से कम मेंशन होनी ही चाहिए। अब देखो जरा, शब्द से शब्द के बीच की दूरी दो पाई के बराबर होनी चाहिए, जैसे राम सीता, है ना। अगला क्या है कि दो वाक्यों के बीच दूरी विराम चिन्हों को छोड़कर चार पाई की दूरी के बराबर होनी चाहिए, जैसे मनमोहन आओ और सोहन आओ। पांचवा पॉइंट क्या है? एक पंक्ति से दूसरी पंक्ति की दूरी इतनी हो कि ऊपर की पंक्ति के वर्ण के नीचे लगी मात्राएं तथा नीचे की पंक्ति की शिरोरेखा के ऊपर लगी मात्राएं आपस में नहीं मिली हों। जैसे हम लोगों ने यहाँ लिखा राम श्याम, अब नीचे हमने लिख दिया राधे, तो आपकी मात्रा इसमें घुसी जा रही, तो ये भी गलत है, है ना। अगला है कि विराम चिन्ह की दूरी को दो पाई की दूरी के बराबर होना चाहिए, जैसे राधा तुम आओ, तो ये दूरी का भी हमें विशेष ध्यान रखना है। आप देखो जरा, सुंदरता तथा शीघ्रता के लेखन कला में क्या-क्या सावधानी रखनी चाहिए, किसमें, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, अभी देखते हैं भाई। क्या है कि सुंदरता तथा शीघ्रता के साथ साथ लिखवाने की सावधानियां। यदि अध्यापक चाहता है कि उसके बच्चे सुंदर, सुडौल और अच्छे अक्षर शीघ्रता के साथ लिखें तो उसे निम्न बातों का ध्यान रखना चाहिए। क्या-क्या बातें ध्यान रखनी चाहिए? एक तो बैठने का ढंग और कागज़ की दूरी। अच्छे आसन का लिखावट पर बड़ा प्रभाव पड़ता है, अतएव कुछ भी लिखवाना आरंभ करने से पहले अध्यापक को बच्चों के आसन पर विशेष ध्यान देना चाहिए। लिखने के लिए एरर डेस्क का प्रयोग करना चाहिए। और जहाँ तक हो सके संतुलित रखा जाए, शरीर जहाँ तक हो, जांघें कुर्सी पर सीधी रखनी चाहिए। निचला भाग पैर का लंब रूप में रहे, पैर का तलवा फर्श पर टिका हुआ हो, दाएं फर्श दाएं हाथ से लिखा जाए और बाएं हाथ से कागज़ संभाला जाए। कई लोग बाएं हाथ से भी लिखते हैं, लेकिन जो एक अच्छा लिखने का इंप्रेशन है वो हम आपको बता रहे हैं। बच्चे मेज़ पर झुककर न लिखें, अर्थात अध्यापकों को बच्चों को पहले जो बैठने का ढंग है उस पर विशेष ध्यान देना चाहिए। कलम पकड़ने की विधि क्या है?
देखो, बच्चों को इस प्रकार कलम पकड़ने का ढंग बतलाया जाना चाहिए कि लिखते समय कलम अंगूठे और उंगली के बीच आ जाए। कलम का मुंह कंधे से बाहर की ओर निकला हुआ होना चाहिए। लिखते समय हथेली का भाग स्पष्ट रूप से दिखते रहना चाहिए। कलम जो है वो 45 अंश पर कटी हुई होनी चाहिए। ऐसा करने से बच्चों के लेख सुंदर और सुडौल होते हैं। लेखन सामग्री क्या है? स्पष्ट, साफ और सुंदर लिखने के लिए लेखन सामग्री का होना भी परम आवश्यक है। रायवर्ण महोदय का कहना है कि प्राथमिक स्तर पर स्लेट और बत्ती का उपयोग किया जाए, जो अच्छा है क्योंकि इस स्तर पर स्याही का उपयोग करना ठीक नहीं होता है। अधिकांश विद्वानों का सदा से ही मत रहा है कि आरंभ में नागरी लिपि का शुभारंभ तख्ती पर किया जाना चाहिए। तख्ती पर्याप्त चौरस और एक ऐसी होनी चाहिए उस पर छात्र ठीक प्रकार से लिख सकें और अक्षरों को स्पष्ट, चमकीला और उभरा हुआ होना चाहिए। चमकदार तेज खड़िया भी होनी चाहिए, मतलब ये खड़िया पे लिखने की बात कर रहे हैं। और देखो फाउंटेन पेन यहाँ भी चल रहा है भाई, है ना। अक्षर की सुडौलता, अक्षर की सुडौलता का मतलब है अध्यापकों को चाहिए कि बच्चों को लिखने की शिक्षा देते समय वे उनके द्वारा लिखे जाने वाले अक्षरों की सुडौलता और सुंदरता पर ध्यान दिया करें। सुंदर और सुडौल अक्षर के प्रत्येक भाग का अनुपात संतुलित होता है। बच्चे जिस समय लिख रहे हों अथवा लिखने का कार्य कर रहे हों तो शिक्षक कक्षा में भ्रमण करके उनकी लिखावट को ध्यानपूर्वक देखें। अक्षरों को ना तो अधिक बड़ा होना चाहिए और ना ही अधिक छोटा होना चाहिए, है ना। और एक शब्द दूसरे शब्द के बीच अक्षर लिखने भर का फासला होना चाहिए। शिरोरेखा मैंने बता ही दिया है कि शिरोरेखा क्या होती है, है ना। अब एक चीज़ ये है कि श्रुत लेख क्या है। प्रश्न आपका बनता है कि श्रुत लेख से आप क्या समझते हैं। गांधी जी ने लिखा है कि सुंदर लेख के बिना शिक्षा अपूर्ण है। सुंदर लेख ही सुलेख है, यानी कि देखो श्रुत लेख क्या है भाई, आपने जो सुना उसको लिख दिया। अर्थात सुंदर लेख सुमन और लताओं की भांति किसके मन में मुग्ध नहीं करते। आज के तकनीकी युग में जहां हाथ से लिखना कम हो गया है, सुलेख पर अधिक ध्यान नहीं दिया जा रहा है, तथापि सुलेख का महत्व पूरी तरह समाप्त नहीं हुआ है। अभी भी परीक्षाओं में यह अच्छे नंबर दिलाने में और लेखक को पढ़ने की रुचि रुचि जो है वो जागृत करने में सहायता होती है। अब आप लोग क्या कहेंगे, गुरु जी डीएलएड में हम कॉपी कैसे लिखें? हम आपको डीएलएड में कॉपी लिखना भी सिखाएंगे। एक कॉपी लेके आएंगे, उसमें पूरा पेपर सॉल्व करेंगे तो आपको बताएंगे कैसे लिखना चाहिए। अब देखो ज़रा सुलेख की विशेषताएं क्या हैं। बस इतना ही टॉपिक है आज अभी। वर्णों की सुडौल आकृति, वर्णों की उचित लंबाई, शिरोरेखा और उनके अंग प्रत्यंग को सही अनुपात, वर्णों का मानक रूप और शुद्ध वर्तनी, वर्ण से वर्ण की दूरी और पृष्ठ से अगल बगल ऊपर नीचे का हाशिया, इस पर हमें विशेष ध्यान देना चाहिए। तो ये तो बात हो गई आज लिखने के संबंध में। कल हम इंपॉर्टेंट टॉपिक आपको और पढ़ाएंगे, तो आप लोग डेली क्लास ज़रूर ज्वाइन करिए। अगर आपको चैनल अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब करिए और अपने सभी साथियों तक शेयर ज़रूर करिए। जो लोग एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं किए हैं, एप्लीकेशन डाउनलोड ज़रूर कर लें, ताकि आपको वहाँ से क्लासेस की PDF, वीडियो के लिंक और साथ के साथ आपको जो किताबें हैं उनके भी PDF मिल जाए।
मिलेंगे फिर किसी नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। बने रहिए चैनल के साथ। Thank you so much.